देश की सर्वोच्च अदालत यानी कि Supreme Court ने दोस्तों आज दो बड़े फैसले सुनाए हैं, जिसने एक बार फिर से आम जन को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि नेताओं को बेल होती है, जेल नहीं, क्योंकि वो जनप्रतिनिधि हैं तो उनके लिए कानून थोड़ा अलग और लचीला हो जाता है। जेल में बंद है लेकिन जेल के अन्य कैदी उनकी मसाज करके उन्हें वीआईपी ट्रीटमेंट दे रहे हैं। सजा काटने की आड़ में तिहाड़ में चलता है कुछ दिनों का हॉलीडे और फिर जैसे ही कोर्ट से राहत मिलेगी फिर तो बाहर आना ही है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं केजरीवाल सरकार में मंत्री रहे सत्येंद्र जैन की। इसके अलावा ज्ञानवापी मस्जिद में चल रहे एएसआई यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के सर्वे पर भी Supreme Court ने बड़ा फैसला सुनाया है। कोर्ट के दोनों ही फैसलों का हम इस रिपोर्ट में सिलसिलेवार तरीके से विश्लेषण करेंगे। आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और देखते रहिए मुद्दा गरम है। आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन की अंतरिम जमानत याचिका पर आज Supreme Court में सुनवाई की गई। Supreme Court ने स्वास्थ्य कारणों का हवाला देते हुए जैन को अंतरिम जमानत दे दी है। इस केस में दोस्तों पिछली सुनवाई 10 जुलाई को की गई थी, जिसमें कोर्ट ने उनकी जमानत 24 जुलाई तक के लिए बढ़ा दी थी। जैन के वकील ए एम सिंघवी ने कोर्ट से कहा था कि तीन अस्पतालों ने जैन को सर्जरी की सलाह दी है, इसलिए उन्हें जमानत मिलनी चाहिए। इस बीच 21 जुलाई को दिल्ली के अपोलो अस्पताल में जैन की रीढ़ की हड्डी की सर्जरी की गई। ये जानकारी arvind kejriwal ने ट्वीट करके दी थी। उन्होंने जैन के अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना भी की थी। इसके पहले 26 मई को Supreme Court ने मेडिकल कंडीशंस के आधार पर जैन को 6 हफ्ते की जमानत प्रोवाइड की थी। 11 जुलाई को उनकी जमानत का आखिरी दिन था। जमानत याचिका पर सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा था कि सत्येंद्र जैन प्राइवेट अस्पताल में इलाज करा सकते हैं, लेकिन किसी भी गवाह को प्रभावित नहीं करेंगे, ना ही दिल्ली के बाहर जाएंगे। जो भी इलाज करवा रहे हैं उसकी रिपोर्ट 10 जुलाई तक पेश की जाएगी। गौरतलब है कि सत्येंद्र जैन 31 मई 2022 से हिरासत में लगातार थे। 6 अप्रैल 2023 को दिल्ली हाईकोर्ट से जमानत याचिका खारिज होने के बाद में मई 2023 में उन्होंने Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था, जहां से उन्हें 360 दिन बाद 42 दिन की जमानत मिल गई थी। 25 मई की सुबह आम आदमी पार्टी के नेता सत्येंद्र जैन तिहाड़ जेल के वॉशरूम में फिसल करके गिर पड़े थे। इस तरीके की खबर निकल करके सामने आई थी। उन्हें दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। दोपहर में उनकी हालत बिगड़ने के बाद में उन्हें लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल यानी कि एलएनजेपी में शिफ्ट करवा करके ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया था। एक हफ्ते में यह तीसरा मौका था जब सत्येंद्र जैन हॉस्पिटल पहुंचे थे। इससे पहले 22 मई को उन्हें दिल्ली के ही सफदरजंग अस्पताल में ले जाया गया था, तब उन्हें रीढ़ की हड्डी में परेशानी आई थी।
20 मई को भी वो इसी परेशानी के चलते दीनदयाल अस्पताल लाए गए थे। जैसा कि आपको पता है कि जब जमानत नहीं मिलती है तो फिर शुरू होता है मेडिकल ट्रीटमेंट का सिलसिला और उसके बेसिस पर कोर्ट का दरवाजा खटखटाया जाता है कि साहब हम तो बीमार हैं, जमानत दे दीजिए। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने दोस्तों 24 अगस्त 2017 को सीबीआई की तरफ से दर्ज की गई एफआईआर को आधार बनाकर के सत्येंद्र जैन के खिलाफ में मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जांच शुरू की थी। सत्येंद्र जैन ने 14 फरवरी 2015 से 31 मई 2017 तक कई लोगों के नाम पर चल और अचल संपत्तियां खरीदी थीं, जिसका वो संतोषजनक हिसाब नहीं दे पाए थे। उनके साथ में पूनम जैन, अजीत प्रसाद जैन, सुनील कुमार जैन, वैभव जैन और अंकुश जैन के खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया था। दिल्ली के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन की मांग पर उनकी सेल में दो कैदी भेजने पर तिहाड़ जेल प्रशासन ने जेल सुप्रिंटेंडेंट को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया था। दरअसल जेल ने दरअसल जैन ने जेल नंबर सात के सुपरिंटेंडेंट से रिक्वेस्ट की थी कि वो अकेलेपन की वजह से डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, इसलिए उनके साथ में दो अन्य कैदियों को रखा जाए ताकि वो उनसे बात कर सकें। मनी लॉन्ड्रिंग केस में दोस्तों तिहाड़ जेल में बंद दिल्ली के मंत्री सत्येंद्र जैन पर जेल अधिकारियों ने धमकी देने के आरोप लगाए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अधिकारियों ने डीजी जेल से मंत्री के खिलाफ में शिकायत की है। कहा गया है शिकायत में कि जैन उनके साथ में जेल में दरअसल दुर्व्यवहार कर रहे थे, उन्हें जेल से बाहर आने पर गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दे रहे थे। अब बात कर लेते हैं ज्ञानवापी मस्जिद पर आए Supreme Court के सुप्रीम फैसले की। उत्तर प्रदेश की वाराणसी में जारी ज्ञानवापी परिसर के एएसआई सर्वे पर रोक लगाने की मांग करते हुए मुस्लिम पक्ष ने Supreme Court में एक याचिका दायर की थी। इस मामले पर Supreme Court ने ज्ञानवापी में चल रहे एएसआई के सर्वे पर बुधवार की शाम को पांच बजे तक रोक लगा दी है और मुस्लिम पक्ष से कहा है कि आप हाई कोर्ट में जाएं। इससे पहले Supreme Court ने कहा कि हम एएसआई से कह सकते हैं कि जब तक यथास्थिति रहे। वहीं मुस्लिम पक्ष की मांग की थी कि सर्वे पर रोक ही लगा दिया जाए। सीजेआई ने कहा कि हम एएसआई को निर्देश दे सकते हैं कि फिलहाल कोई भी खुदाई न करे। इसकी सुनवाई अब शुक्रवार को हो सकती है। आपको बता दें कि आज मुस्लिम पक्ष ने ज्ञानवापी सर्वे का मामला सीजेआई की बेंच के सामने रखा था। वहीं हिंदू पक्ष ने सर्वे पर रोक वाली मुस्लिम पक्ष की मांग का पुरजोर तरीके से विरोध किया था। हिंदू पक्ष की तरफ से Supreme Court में कहा गया था कि जो सर्वे हो रहा है उसमें उसमें दरअसल सील किया हुआ एरिया शामिल नहीं है। जो एरिया सील किया गया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया वहां पर सर्वे नहीं कर रही, लेकिन मुस्लिम पक्षकार को यह अच्छी तरीके से पता है कि अगर आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से सर्वे किया तो वहां पर कुछ ऐसे अवशेष मिल सकते हैं जो वहां पर मस्जिद के वजूद पर ही सवाल खड़े कर देंगे। इसलिए मुस्लिम पक्ष बुरी तरीके से बौखलाया और उन्होंने इस पूरे के पूरे मामले पर Supreme Court की बेंच के सामने गुहार लगाई। इसलिए फिलहाल Supreme Court की बेंच ने आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि एएसआई के सर्वे पर फिलहाल तौर पर, हालिया तौर पर रोक लगा दी है और उन्होंने कहा है कि आप हाई कोर्ट का रुख कीजिए, तब तक के लिए हम आदेश दे सकते हैं, निर्देश दे सकते हैं कि एएसआई का सर्वे रोक दिया जाए। बहरहाल जो दिल्ली सरकार में पूर्व मंत्री रहे सत्येंद्र जैन, जो कि अब हॉस्पिटल पर हॉस्पिटल, मेडिकल पर मेडिकल ट्रीटमेंट दिखा करके उसके बेसिस पर जो जमानत ले रहे हैं और जिस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में तमाम चल और अचल संपत्ति का वो ब्यौरा नहीं दे पाए थे जो कि उनकी तरफ से खरीदी गई थी, उसके तहत जो मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया था उसमें तकरीबन तीन सौ पैंसठ दिन यानी कि एक साल जेल में बंद रहने के बाद में उन्हें जमानत पर रिहा किया जाता है। और आज फिर से Supreme Court की तरफ से जो अंतरिम राहत वाली उनकी जो अपील थी उसको स्वीकार कर लिया जाता है और उन्हें राहत दे दी जाती है मेडिकल ग्राउंड के बेसिस पर कि वो इलाज करवा रहे हैं, लिहाजा उन्हें जब उन्हें उनकी जो जमानत है, उनकी अंतरिम जमानत है, उसको स्वीकार किया जाता है। बहरहाल क्या आपको भी लगता है कि नेताओं के लिए और वीआईपी लोगों के लिए कानून थोड़ा लचीला है और आम जनमानस के लिए कानून बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट है? जब बात वीआईपीओ की आती है, जब बात नेताओं की आती है तो कानून के हाथ लंबे नहीं, सिकुड़ते चले जाते हैं। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।